नमस्कार है भाई लोगों एवं बहन लोगों, आप सभी लोग कैसे हो? दुनिया में किसी भी जगह से सुन रहे सभी लोगों का स्वागत कर रहा हूँ मैं इस वीडियो में। दोस्तों आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा बड़ा update यहाँ पर आ चुका है भारत देश के uttar pradesh राज्य से, यानी कि india कंट्री में uttar pradesh में पुलिस विभाग में हो रहे कांस्टेबल recruitment जिसकी vacancy 60,244 के लगभग थी, उनके लिए बहुत बड़ा update, आपके एग्ज़ाम डेट्स आउट हो गए। बहुत बड़ा update है दोस्तों इस vacancy पर, आप देख लो 60,244 वैकेंसीज पूरे uttar pradesh राज्य में कांस्टेबल recruitment चल रहा है। ये गवर्नमेंट जॉब है, स्टेट गवर्नमेंट में जो पुलिस विभाग है पूरे स्टेट में राज्य में काम कर रहा है आज के समय पे। भारत देश india कंट्री में uttar pradesh राज्य में पुलिस डिपार्टमेंट में कांस्टेबल वैकेंसीज दी गई थी 60,244, जिसके अंदर कहा गया था कि हम इतने लोगों को वैकेंसीज देंगे कांस्टेबल की, और जिसका notification दिसंबर मंथ में आया था। फॉर्म भी भरवा लिए गए दिसंबर जो है जनवरी मिड तक फॉर्म इसमें क्लोज हो गया था। आप देख लो 18 जनवरी में फॉर्म क्लोज हुआ था, ये आप देख सकते हो। लास्ट उसमें एडिट जो है वो 20 जनवरी में क्लोज हुआ था। आज की अगर हम बात करें, आज जो है हमारे पास 27 जनवरी में बहुत बड़ा update यही है कि आपका एग्ज़ाम की डेट जो है वो आउट हो गई है। एग्ज़ाम डेट है सत्ताईस सत्रह जनवरी सत्रह फरवरी, मतलब आप देखोगे सिर्फ 20 दिन का समय, 20 डेज, ठीक है भाई। ये लेफ्ट आउट लगा लो अपने पास, 20 डेज ही हैं आपके पास, ठीक है। ये अभी मैं ये, ये 60,000 लोगों के लिए नहीं बोल रहा, vacancy तो 60,000 करीब है। और ये यहाँ पर आप देखोगे सिर्फ 20 दिन का समय आपके पास रह गया है। और इसमें आप ये भी देख लो कि ये 50 लाख या 50 से 52 लाख जितने भी लोग हैं india में जिन्होंने फॉर्म भरे हैं इस recruitment पे, उनके लिए वीडियो काफ़ी खास है दोस्तों। मतलब आप ये समझ लो कि ये जो 50 लाख प्लस लोगों के फॉर्म गए हैं इस recruitment पे, इन सभी के लिए वीडियो काफ़ी खास होगा, क्योंकि इन सभी को बोला ये गया है कि आप सभी का एग्ज़ाम जो होगा कांस्टेबल recruitment में, जिसके बाद आपको ये वैकेंसियाँ मिलेंगी, ये जॉब मिलेंगी, उन सभी के लिए ये बहुत बड़ा update है कि उनकी एग्ज़ाम डेट सत्रह सत्ताईस ऑफ जनवरी में रिलीज़ करी गई है। 20 दिन पहले इन्होंने रिलीज़ कर दी है, 20 दिन पहले आपको डेट दे दी है कि हम इस दिन एग्ज़ाम करा रहे हैं। मैं आपको इस वीडियो में वही क्लियर कर रहा हूँ कि इसे एग्ज़ाम कब होगा, किस किस दिन होगा, क्या टाइमिंग रह सकता है। Exam schedule out हो चुका है आपका आज के दिन 27 ऑफ जनवरी में, ठीक है। सभी को सेम ही सिलेबस फॉलो करना है। अभी जो लोग जल्दी अभी ज़्यादा रिवीजन जो कर लेंगे अच्छे से, वही टॉप के जो है 60,000 कैंडिडेट्स की वैकेंसीज मिल जाएगी उनको। अब ये all india recruitment था दोस्तों, इसमें मैं बता दूं ये मतलब कि भारत देश के सभी लोगों से फॉर्म भरवाए गए, हरियाणा, झारखंड, मेघालय, मणिपुर, केरला, कर्नाटका, असम, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, तेलंगाना, या पूरे देश का कोई भी नागरिक हो, मतलब india का वो सिटीज़न हो और और यूपी में अगर वो नहीं भी रहता, पूरे india में कहीं भी रहता है और वो india की नागरिकता रखता है तो वो फॉर्म भर सकता था। ये इसमें कंडीशन थी। इसमें 2024 का, 2023 का notification था ये, 23-24 ईयर का, ठीक है। मतलब 24-25 वालों का भी आएगा, हो सकता है आए ना आए, कंफर्म्ड नहीं है, लेकिन क्योंकि इतनी बड़ी recruitment दी है, हो सकता है ना दे अगले वाले इस साल में आगे। लेकिन आप ये मान के चलो कि ये जो recruitment दी गई है 23-24 वाले ईयर में, उसके हिसाब से ये 60,244 वैकेंसीज कांस्टेबल में भर देंगे। all india लोगों को बुलाकर अपने राज्य में आप सभी लोग कांस्टेबल की वैकेंसियाँ लेकर यहाँ काम कर सकते हो। यूपी स्टेट और गवर्नमेंट ऑफ यूपी स्टेट है, ये राज्य है india में, वहाँ पर ये सारी वैकेंसीज हैं। 50 लाख प्लस फॉर्म गए हैं, एक बड़ी संख्या फॉर्म गया, कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है दोस्तों, आप मान नहीं सकते। 50 लाख फॉर्म आ गए, अगर मान के चले यहाँ पर अगर पचास हज़ार वैकेंसीज अगर हम ले लें तो पचास हज़ार वैकेंसीज पर अगर पचास लाख फॉर्म आते हैं तो ये करीब करीब हो जाता है आपका हंड्रेड टाइम्स, तो लगभग लगभग नाइन्टी टाइम्स वैकेंसीज के आप देख रहे हो, जितनी वैकेंसीज है उसके नब्बे गुना लोगों के फॉर्म गए हैं। आप सोच सकते हो कि कंपटीशन कितना ज़्यादा होगा। सेंटर्स तो ऐसे भर जाएंगे पूरे यूपी स्टेट में। आप देखोगे अभी कितना तगड़ा जो है ये पूरा स्टेट में क्या क्या होने वाला है। हो सकता है अब ये लीक वाली खबरें भी देखने को मिल जाए, क्योंकि एक तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम भी है और अब इतने ज़्यादा फॉर्म भरे गए हैं लोगों के, तो लीक सिचुएशन भी बन सकती है यहाँ पर, पेपर लीक की हो सकती हैं सिचुएशंस। ये मैंने पहले ही आपको बता दिया। मतलब मेनली जो डेट आई है एग्जाम स्केड्यूल की वो सत्रह ऑफ फरवरी में दी गई है। आज जो है UP Police Board द्वारा ये दे दी गई है। मैं आपको सारी जानकारी क्लियर कर देता हूँ भाई, सभी india के लोगों को आप सारी जानकारी सुन लें तो ये वीडियो india के लोगों के लिए खास रहेगा। रही बात इसके notice की, एग्जाम डेट के स्केड्यूल की, वो आपको वीडियो के नीचे दिया है, वहाँ से आप देख लो। सबसे पहले आप ये देखो, ये website यूपी स्टेट पुलिस की है। आपको बता दूं दोस्तों, यहाँ पर जो भी लोग जा रहे हैं कौन उसमें कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड में, उनके फॉर्म की डेट आज में आज क्लोज हो जाएगी, आज लास्ट दिन है, आप लोग फॉर्म भर लो। और जो यहाँ पर एसआई और एएसआई पोस्ट पर जा रहे थे फॉर्म भरने, वो भी आज ही भर सकते हैं, उनका भी लास्ट डेट आज ही है। इनके भी फॉर्म दोस्तों हज़ारों और लाखों की संख्या में जाने की संभावना है, क्योंकि एसआई और एएसआई पोस्टें अच्छी होती हैं पुलिस में, लोग लेना चाहते हैं स्टेट गवर्नमेंट में, तो आप लोग ले सकते हो ये सारे पोस्ट, ठीक है। एग्जाम के सिलेबस तो ऑलमोस्ट सेम ही होते हैं, रीजनिंग और यही सब चीज़ें घुमा फिरा कर जो है यही तीन चार चीज़ें पूछी जाती हैं, बस इसका लेवल थोड़ा अलग अलग पोस्टों के हिसाब से बदलता रहता है और कुछ चीज़ें जुड़ती रहती हैं, बस इतना ही फ़र्क आता है। चलिए सबसे पहले मैं आपको notification दिखाऊंगा। ये vacancy है sixty thousand two hundred forty four। ये इसलिए दिखा रहा हूँ दोस्तों, आप देखोगे इन्होंने फॉर्म की डेट दी थी, उस हिसाब से आपके फॉर्म क्लोज हो गए। फॉर्म की एग्जाम की डेट इन्होंने notification में नहीं दी, किसने भाई? UP Police Board ने, ठीक है। अब दे दी है, अब आपको पता लग गया। ये जिन भी लोग फॉर्म भर चुके हैं, ठीक है, पूरे india से भी और दूसरे देश के लोगों ने भी फॉर्म भरे थे जो india में परमानेंटली सेटल्ड हुए हैं और इन देशों से आए हैं। ये देशों की लिस्ट आप देख सकते हो, ये सब आपके सामने पूरा मेंशन है notification.
चयन का प्रक्रिया, भर्ती की प्रक्रिया कैसे होगी, एक एग्जाम कराएंगे, सारा कुछ बोला गया था। रिटन एग्जाम होगा, 300 अंक का होगा, 4 सब्जेक्ट होंगे, सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी और यही सारे टॉपिक देकर आपका एग्जाम का सिलेक्शन हो जाएगा। और के लिए ये जाएंगे। देखिए वन बाय, देखिए यहाँ पर 1/4 जो है नेगेटिव मार्किंग है, तो सभी लोग ध्यान से देना। ये 150 क्वेश्चन अच्छे से निकाल दो पेपर के, आपका सिलेक्शन पक्का है। यूपी स्टेट में आप लोग पुलिस विभाग में कांस्टेबल बन जाओगे स्टेट गवर्नमेंट की जॉबों पे, ठीक है भाई। चलिए एग्जाम डेट दिखा दे भाई, एग्जाम डेट का लोगों को इंतजार था, जैसे आप देख लो ये आपके राज्य यूपी के लखनऊ जगह पे ना, ये जो यूपी बोर्ड पुलिस है वहाँ उनका मेन हेड ऑफिस है, वहाँ से ही ऑपरेट करते हैं पूरे राज्य में पुलिस को, ठीक है। पुलिस फोर्स इस तरीके से जो पुलिस है, पुलिस बल आप कह लो, वो इस तरीके से ऑपरेट कर रहा है यूपी स्टेट में। आप देख लो 2023 की मैं बात बता दूं, यहाँ पर 2023 का एग्जाम है। लिखित परीक्षा की तिथियों में सूचना का प्रकाशन है, यानी कि पब्लिकेशन है। आप देख सकते हो ये, ये 27 मतलब आज ही के डेट का है, बिल्कुल आपसे सही बातें कर रहा हूँ मैं, बिल्कुल जो आई हुई हैं। यूपी स्टेट में आरसी नागरिक यानी कि कांस्टेबल बोलते हैं इनको, पुलिस में पदों पर सीधी भर्ती की संख्या, ठीक है, वही सब है, मतलब कि जो भी हमने दिया था notification, जो हमने 23 दिसंबर को दे दिया था वेबसाइट पर कि लिखित परीक्षा हम जो है करा रहे हैं, रिटन एग्जाम कराएंगे। ये चीज़ तो पहले ही क्लियर थी लोगों को, सिलेबस वगैरह सारी चीज़ें क्लियर थी आप लोगों को। भर्ती का नाम ये लोग जो कह रहे हैं ना, वो कह रहे हैं uttar pradesh पुलिस में आरसी नागरिक कांस्टेबल एग्जाम, ठीक है, इसको ये कहा जाएगा, एग्जाम का नाम यही होगा। और 17 तारीख में और 18, दो दिन में एग्जाम होगा, ठीक है, दो दिन 17 18। आप देखो इतने बड़े recruitment को ये करा लेंगे दो दिन में, आराम से हो जाएगा, क्योंकि सेंटर पूरे स्टेट यूपी में रहेंगे। हो सकता है, अरे हो सकता है इसमें स्टेट के बाहर भी सेंटर चले जाए, क्योंकि भाई फॉर्म ज़्यादा गए। हालांकि 50 लाख फॉर्म के अरेंजमेंट तो कैंडिडेट्स की हो ही जाएगी एक स्टेट में। आप देखो उक्त भर्तियों की लिखित परीक्षा में प्रवेश पत्र बोर्ड की वेबसाइट, आप मतलब इसी वेबसाइट से Admit Card डाउनलोड कर लेना होंगे, ठीक है। अभ्यर्थियों बोर्ड की वेबसाइट पर निर्देशों का पालन करते हुए उसमें, उसमें अंकित तिथि, मतलब कि किस डेट पर ये एग्जाम करा रहे हैं, और समय, समय जो भी आपका रहेगा, पर समय निर्धारित परीक्षा, परीक्षा केंद्र मतलब जिस जगह पे सेंटर है पर उपस्थित होना सुनिश्चित करेंगे। मतलब Admit Card की डिटेल्स होती हैं, वहाँ से देख के सब लोग वहाँ पर पहुँच जाते हैं। यह सूचना अभ्यर्थियों के सूचनार्थक अब प्रकाशित की जा, जा रही है। अभ्यर्थियों से अपेक्षा की जाती है कि वे आलोकन करते रहें। यह भी सूचित किया जाता है। देखिए बहुत लोग तो देखते ही नहीं है, फॉर्म भर दिया चलो आ जाएगा जब हमें update मिल जाएगा, ठीक है। तो अभी क्या है, तो ये कह रहे हैं डेली आप देखते रहो इस वेबसाइट पे। यह भी सूचित किया जाता है कि अभ्यर्थियों के परीक्षा संबंधी समस्त सूचना यानी निर्देश बोर्ड की वेबसाइट के माध्यम से ही प्रदत्त की जाएंगी। मतलब कि आपका रिजल्ट हो गया, आपका Admit Card हो गया, आंसर कीज हो गए, फाइनल रिजल्ट हो गया, कट ऑफ्स हो गए, ये सब चीज़ें जो भी रहेंगी। और परीक्षा से संबंधी, मतलब कि परीक्षा से जुड़े। अब एग्जाम जो ये हो रहा है इसमें क्या क्या चीज़ें जुड़ा हो सकता है, एक तो कट ऑफ जुड़ी हुई हो सकती है, रिजल्ट जुड़ा हो सकता है, एक आपका जो है फाइनल रिजल्ट हो सकता है, आंसर कीज़ की भाई किस क्वेश्चन का क्या आंसर था वो एक हो सकता है। तो ये सब चीज़ें जो है ये वेबसाइट पे आपको मिल जाएंगी। आप लोग कनेक्ट रहो इसी वेबसाइट से, इस वेबसाइट पे देखते रहो या फिर आप चैनल से कनेक्ट रहो, आपको मिलता रहेगा सारा कुछ। एक चीज़ और बता दूँ, अपर सचिव जो है मतलब कि यहाँ पर जो इस बोर्ड में यानी यूपी स्टेट में जो पुलिस बोर्ड के जो अपर सचिव हैं उनके यहाँ पर साइन आपको दिख रहे हैं और ये लखनऊ से notice आया है, यूपी स्टेट लखनऊ से notice आपके सामने आ गया है। मैंने इसको डिस्कस कर दिया है और डेट सत्रह और अट्ठारह फरवरी रहेंगी। टाइमिंग हो सकता है इसमें दो शिफ्ट हों, मैं आपको कंफर्म कर रहा हूँ दोस्तों इसमें दो या दो से ज़्यादा शिफ्ट होंगे ही। क्यों होंगे? क्योंकि भाई जब ये दो दिन में एग्ज़ाम करा रहे हैं ना और इतने ज़्यादा लोग हैं तो ये शिफ्टें एक से ज़्यादा तो रखेंगे ही। बाकी हम देखते हैं Admit Card पे क्या आता है। Admit Card आपको बता दूँ, ये आपको सात फरवरी, सात से दस फरवरी तक आपको मिल जाएगा। दस फरवरी तक मैं कंफर्म कर रहा हूँ, दस फरवरी तक आप देख लेना, ये Admit Card आपको मिल जाएगा। आप ऑनलाइन डाउनलोड कर लेना, नहीं तो मैं आपको एक बार बता दूंगा डाउनलोड करके, जैसे भी आप कहोगे उस तरीके से हम कर लेंगे, ठीक है। हाँ, बाकी आप सिलेबस एक बार notification को देख के देख लो और निकाल दो यार ये एग्ज़ाम। आप सिक्सटी थाउजेंड लोगों को यहाँ से vacancy मिल जाएगी। बाकी के रहे जो आप पचास लाख में सिर्फ साठ लोग ही यहाँ सिलेक्ट होंगे, आप देखोगे, और बाकी सब लोगों की vacancy वहाँ बाकी लोगों को नहीं मिलेगी, ये तो कंफर्म्ड है। हालांकि vacancy में कोई भी चेंज आएगा तो फाइनल रिजल्ट तक ही आएगा। रिजल्ट देने के बाद, आप लोगों के सिलेक्शन के बाद तो कोई चेंज देने का कोई मतलब है नहीं वहाँ वैकेंसियों में, ठीक है। तो ये सब है पूरा notice, ये वीडियो के नीचे मैंने मेंशन किया है, वहाँ से आप सब लोग देख लो और सभी लोग जाओ यार एग्ज़ाम की तैयारी करके इसको निकाल लो। और यही था इस वीडियो में। आपको कोई इसमें कोई डाउट लगा इस चीज़ के अंदर तो आप कमेंट में बताओगे, और इस जानकारी को पूरे विश्व में शेयर कर दो, पूरे दुनिया में, खासकर india के एक एक लोगों तक। मैं आपसे मिल रहा हूँ जल्द ही, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।